दोस्तों target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे TGT PGT भर्ती की। अंठावन हज़ार से ज़्यादा महिलाओं की गांव में होगी भर्ती, पंचायत सहायक भर्ती के बारे में भी सूचना मिलेगी आपको और प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में चर्चा होगी। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। चलिए शुरू करते हैं TGT PGT की। TGT PGT के बारे में जानकारी ये मिल रही है कि पोर्टल की जो लास्ट डेट है वो आज समाप्त हो गई है और अब जो है नए पदों के अधियाचन के लिए पोर्टल फिर से खुलने वाला है। बहुत जल्दी पोर्टल खुलेगा। मैंने आपसे पहले भी बताया था कि टीजीटी और पीजीटी के जो विज्ञापन है, भले ही समाचार पत्रों के माध्यम से लगातार जानकारी दी जा रही है कि जून के महीने में विज्ञापन जारी होगा, लेकिन मैंने और पिछली बार जब विद्यार्थियों ने मुलाकात की थी तब भी वीरेश कुमार राय जी हैं, उन्होंने कहा था कि जून के महीने में हम भर्ती का विज्ञापन निकाल देंगे, लेकिन मुझे जो जानकारी मिली है कि जुलाई के महीने में टीजीटी और पीजीटी के जो विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा। इसके लिए फिर से देरी इसलिए लग रही है कि एक बार फिर से नए पदों के लिए अधियाचन एक या दो दिन में पोर्टल जो है उसके लिए खोला जा सकता है। तो वहीं पर छात्र पूरा जोर लगा रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से तदर्थ शिक्षकों के जो पद हैं वो जोड़ दिए जाएं। इसको लेकर के सीएम को यहाँ पर मेल भी किया गया है, जिसमें सारा का सारा जो ब्यौरा वो दिया गया है कि TGT PGT में ये जो तदर्थ शिक्षक हैं वो एक बार भाग ले भी चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने तदर्थवाद समाप्त करने के लिए आदेश भी दिया है और तदर्थ के जितने भी पद रिक्त हैं उनकी गणना करवाई जाए और इन पदों का जो ऑनलाइन अधियाचन है वो तत्काल मंगा मंगवा करके जो नए नई भर्ती आने वाली है उसमें जोड़ दिया जाए। इसके बारे में चीफ मिनिस्टर की तरफ से जवाब आया है, यहाँ पर देख सकते हैं और जवाब में लिखा है कि अगर ये जन सुनवाई का मैटर है तो इसको जन सुनवाई के पोर्टल पर जा कर के कंप्लेन करें। तो वहाँ पर भी विद्यार्थियों ने कंप्लेन कर दिया है और संबंधित विभाग को जो ब्यौरा है वो भेज दिया गया है। ये देख सकते हैं ये विद्यार्थियों ने भेजा था और यहाँ पर ये इकतीस मई की डेट भी पड़ी हुई है, बारह बजकर के उनसठ मिनट। और मुख्यमंत्री जी को पूरी बात यहाँ पर विद्यार्थियों ने बताई है कि TGT PGT में कितने पद रिक्त हैं और सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऑर्डर दिया है, कोर्ट के अनुसार ये जो तदर्थ शिक्षक हैं वो रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं। और जो ऑर्डर अगस्त में जारी हुआ था तदर्थ को समाप्त करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, ये सारी की सारी जो डिटेल्स है वो भेज दी गई है और यही डिटेल्स अब संबंधित विभाग को भी भेजी गई है। देखते हैं आगे क्या होता है, जो भी अपडेट्स होंगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएंगी। अगली सूचना है, गांवों में अगले माह भर जाएंगे पंचायत सहायक के दो हज़ार सात सौ तिरासी रिक्त पद। गांवों में बने ग्राम सचिवालयों को जिन्होंने पंचायत टू देखी होगी उसमें विद्यार्थियों ने पंचायत सचिव और पंचायत सहायक को भी देखा होगा। खैर, सभी अंठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में पंचायत सहायक कम डाटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती कराई गई थी। उस समय कई गांवों में पद नहीं भरे जा सके, कुछ जगहों में चयनितों ने इस्तीफा दे दिया। ज़्यादातर मामलों में यही हुआ कि छः हज़ार का वेतन मिलता है, गांव में ड्यूटी करनी पड़ती है और अब ऊपरी आमदनी रही नहीं है।
तो जो भी होता है वो प्रधान ही ले लेता है। तो इसकी वजह से बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं, योग्य अभ्यर्थी, वो चयनित तो हो गए थे, लेकिन उनको रास नहीं आई ये नौकरी और उन्होंने इस्तीफा दे दिया। फिलहाल ऐसे में पंचायत सहायकों के रिक्त दो हज़ार सात सौ तिरासी पदों पर भर्ती चल रही है। इच्छुक विद्यार्थी इसके लिए अभी भी आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन आवेदन तीन जून तक स्वीकार किए जा रहे हैं। अगली जो सूचना है वो छात्राओं के लिए है। लिखा है कि उत्तर प्रदेश में अंठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में आम आदमी के दरवाजे बैंकिंग सेवा पहुँचाने की तैयारी है। ग्राम पंचायतों में तैनात होंगी बीसी सखियाँ। यह है आवेदन की प्रक्रिया। तो आ, बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्होंने ये जो रेगुलर वीडियो देखते हैं लेकिन उन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आप लोग चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की अथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो यहाँ पर लिखा है कि उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन तीन हज़ार पाँच सौ चौंतीस ग्राम पंचायतों के लिए बीसी सखियों का चयन करने जा रहा है। इसमें स्वयं सहायता समूह की सदस्य महिलाओं को चयन में वरीयता मिलेगी और इच्छुक महिलाएँ 10 जून तक आवेदन कर सकती हैं। तो इसके लिए भर्ती की जो प्रक्रिया है वो चल रही है और आप लोग अपना पता करके अपने एरिया में इसके लिए 10 जून से पहले पहले आवेदन कर सकती हैं। यहाँ पर लिखा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से संचालित बैंकों की गाँवों में प्रतिनिधि होंगी और बीसी सखी वे माइक्रो एटीएम के माध्यम से बैंकिंग सेवाएँ आम लोगों तक पहुंचाएँगी। इसके बाद में एक और सूचना है और वो सूचना है इक्यावन हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। इक्यावन हज़ार इक्यावन हज़ार कभी संतानवे हज़ार कभी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में आजकल शासन की तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है। जब कभी कोई पत्रकार बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार से पूछता है प्राथमिक शिक्षक के बारे में, भर्ती के बारे में, तो उनकी तरफ से एक एक ही घिसा पीटा जवाब होता है कि पहले जो मामला कोर्ट में लटका हुआ है वो मामले कंप्लीट किए जाएंगे, उसके बाद में नई शिक्षक भर्ती के बारे में कोई चर्चा शुरू होगी और हमारे पास अभी कोई भी प्रस्ताव नहीं है। तो वहीं पर बेसिक में रिक्त पदों का जो ब्यौरा है वो मांगा जा रहा है, लेकिन भर्ती के बारे में कोई चर्चा नहीं की जा रही है। रिक्त पदों का ब्यौरा फिर से मांगा गया। यहाँ पर देख सकते हैं, प्रेषक सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज, समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश, डेट है 28 तारीख की। लिखा है निर्धारित प्रारूप पर सूचना उपलब्ध कराए जाने के संबंध में उपर्युक्त विषय प्रकरण का संदर्भ लें और जो निर्धारित प्रारूप पर सूचना उपलब्ध कराए जाने के संबंध में तीस यानी कल तीस मई तक अनिवार्य रूप से परिषद को ये भेजना था। क्या भेजना था वो भी देख लीजिए। एक निश्चित प्रारूप में रिक्त पदों का जो ब्यौरा है परिषद के विद्यालयों अध्यापकों का वो भेजना था। ये देखिए, इसके लिए यहाँ पर तीन प्रारूप बनाए गए हैं। एक तो ये टोटल पदों का शिक्षकों के एक उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कितना हुआ और यहाँ पर एक अलग से बना हुआ है।
जो ये प्रारूप है, प्रारूप वन की अगर हम लोग बात करें तो जनपद क्रम संख्या, जनपद शिक्षक का नाम और कार्यरत विद्यालय, कौन सा विद्यालय, अगर कोई निलंबन सस्पेंड चल रहा है तो उसका विवरण लिखना है, क्यों हुआ, जांच अधिकारी, ये सब पूरा अगर निलंबित हो चुका है, पदरिक्त हो गया है, यहाँ पर लिखा हुआ है, या नियुक्ति फिर से हो गई है उसकी तो वो भी लिखना है यहाँ पर। उनहत्तर हज़ार के बारे में भी इसी तरीके से लिखना है। तो और ये सब पूरा पूरा जो ब्यौरा वो मांगा गया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में कोई भी चर्चा चल रही है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में इस तरीके से पत्र जारी नहीं होते हैं, ये सामान्य पत्र हैं, देखे जो जो देखे जाते हैं समय समय पर कि कितने किस किस विभाग में, किस किस ज़िले में कौन कौन से पद रिक्त हैं, कौन से मामले कोर्ट में चल रहे हैं। और बहुत सारे विद्यार्थियों ने आ, सूचना के अधिकार के तहत भी पत्र भेजा था, लेकिन अभी तक उसका भी जवाब शासन की तरफ से नहीं दिया गया है। विद्यार्थियों ने एक अभियान चलाया था, बहुत सारे विद्यार्थियों ने उत्तर प्रदेश के और सूचना के अधिकार के तहत उत्तर प्रदेश में बेसिक के रिक्त पदों का जो ब्यौरा है वो मांगा मांगा गया था, उसका भी ब्यौरा शासन की तरफ से नहीं दिया गया है। तो विद्यार्थी मायूस हैं और इसको लेकर के विद्यार्थी 2 जून को काला दिवस मनाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, ये आज के बहुत सारे समाचार पत्रों में इसके बारे में जानकारी दी गई थी, जिसे आप लोग देख सकते हैं अलग अलग समाचार पत्रों में लिखा हुआ 2 जून को काला दिवस मनाएंगे प्रशिक्षु। All BTC welfare association Uttar Pradesh की रविवार को वर्चुअल माध्यम से गूगल मीट ऐप पर प्रदेश कार्यकारिणी के सदस्यों और अन्य सदस्यों की मीटिंग हुई है। तय यह हुआ कि प्रदेश के समस्त जिलों में 2 जून को बेरोजगारों के लिए काला दिवस मनाया जाएगा। नई शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर के प्रमुखता से उठाया जाएगा। संगठन के प्रदेश सदस्य राजपूत विकास सिंह ने कहा कि 2 जून को काली पट्टी बांधकर फोटो को सोशल मीडिया में शेयर करके नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग की जाएगी। और लखनऊ में एक विशाल धरना प्रदर्शन की भी तैयारियां हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि विद्यार्थी सरकार से डरते हैं या हाथ में हाथ धर करके बैठ गए हैं। धरना प्रदर्शन होगा, बहुत बड़ा होगा और इस तरीके से नहीं होगा, वनडे वाला प्रदर्शन नहीं होगा। और आगे जो भी जानकारियां होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएंगी। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में बता दूं कि जो अंतिम प्रक्रिया में है अड़सठ सौ वाली, मैं हमेशा से कहता हूं, और इसका जो वारा न्यारा है अगले जून लास्ट में या जुलाई के महीने में हो जाएगा कोर्ट के द्वारा। और उसके बाद में जो कम पदों की जो शिक्षक भर्ती है वो आपको देखने को इसी साल मिल सकती है। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।